नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका यूपी एक्सप्रेस न्यूज चैनल पे। मैं हूं सारिका सक्सेना। कार्यक्रम आप देख रहे हैं जानिए अपना राशिफल। शुरुआत करते हैं आज के वैदिक पंचांग से। आज है दिनांक 20 फरवरी 2023, दिन सोमवार, विक्रम संवत दो हजार उन्यासी, शक संवत उन्नीस सौ चौवालीस, अयन उत्तरायण, बसंत ऋतु, फागुन का महीना, कृष्ण पक्ष, अमावस्या की तिथि है जो दोपहर बारह बजकर पैंतीस मिनट तक रहेगी और उसके बाद प्रतिपदा लग जाएगी। योग है परित जो सुबह ग्यारह बजकर तीन मिनट तक और उसके पश्चात शिव योग है। राहु काल सुबह आठ बजकर तैतीस मिनट से सुबह नौ बजकर उनसठ मिनट तक था। आज है सोमवती अमावस और सोमवती अमावस अगर आपको कर्जा हो गया है तो अमावस के दूसरे दिन से पूनम तक रोज रात को चंद्रमा को अर्घ दे, जिससे आपका कर्जा शीघ्र ही उतरेगा। अब बात करते हैं हम अपने दैनिक राशिफल की। शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष राशि वाले जातकों का आज का दिन आपकी आय में वृद्धि लेकर आएगा। वैवाहिक जीवन में चल रहे अवरोधों से आपको छुटकारा मिलेगा और अपने मन की बातें आपको किसी बाहरी व्यक्ति से शेयर करने से बचना होगा। किसी भी डील को आज आप बहुत सोच समझकर फाइनल करें। अब हम बात करते हैं अपनी अगली राशि की यानी वृष राशि की। वृष राशि के वाले जातकों के लिए आज का दिन सेहत में गिरावट लेकर आ सकता है। पहले से कोई बीमारी चल रही है तो उसके कष्टों में वृद्धि हो सकती है और नौकरी कर रहे लोगों को ट्रांसफर मिलने से एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना पड़ सकता है। विवाह योग जातकों के लिए उत्तम विवाह के प्रस्ताव आएंगे। हम बात करते हैं अपनी अगली राशि की यानी मिथुन राशि की। मिथुन राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन चुनौतियों भरा रहेगा। आमदनी बढ़ेगी जिससे आप प्रसन्न होंगे और धार्मिक व सामाजिक कार्यक्रमों में आप बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे और खुद को सही साबित करने की कोशिश में भी लगे रहेंगे। आज आपके व्यक्तित्व में निखार आएगा और किसी पर भी आप आंख मूंद कर भरोसा ना करें। हम बात करते हैं अपनी अगली राशि की यानी कर्क राशि की। तो कर्क राशि वालों के लिए आज का दिन कार्यरत नौकरी में कार्यरत लोगों के लिए अच्छा रहेगा। मित्रों के साथ किसी पिकनिक पर जाने की योजना बना रहे हैं तो आप जा सकते हैं और किसी छोटी दूरी की यात्रा पर भी आज आपको जाना पड़ सकता है। और बेरोजगार लोगों को आज कोई अच्छी खुशखबरी मिल सकती है। बात करेंगे हम सिंह राशि की। तो सिंह राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन मिश्रित रूप से फलदायक देने वाला होगा। कोई रुका हुआ काम, आपका धन मिलने से आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। विरोधी आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते हैं। माता पिता की सलाह मशवरा से ही कोई काम करे तो आपको ज्यादा सफलता मिलेगी। बात करेंगे कन्या राशि की। कन्या राशि वालों के लिए आज का दिन कुछ खास होगा। किसी पुरानी गलती से सबक लेना होगा। आपके मित्रों से बातचीत करके आप कोई पुरानी यादें ताजा होंगी और काम करने की प्लानिंग की शुरुआत आज आप कर सकती है। शेयर में अगर आप निवेश कर रहे हैं तो आज मत करें, उससे आपको नुकसान हो सकता है।
अब बात करेंगे अपनी अगली राशि की, यानी तुला राशि की। तुला राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन परस्पर सहयोग की भावना लेकर आएगा। प्रेम जीवन में जी रहे लोगों को आज साथी के गुस्से का सामना करना पड़ सकता है। आप अपने घर को रेनोवेट कराने की सोच रखते हैं और बढ़ते खर्चों पर आपको लगाम लगाना होगा। हम बात करेंगे अपनी अगली राशि की, यानी वृश्चिक राशि की। तो आज का दिन उन्नति के लिए रहेगा आपके लिए। उन परिजनों के साथ अच्छा समय आप बिताएँगे और आज आपको अपना काम किसी कल पर नहीं टालना है और परिवार के किसी सदस्य का आज ट्रांसफर हो सकता है। बात करते हैं धनु राशि की, तो उनके लिए आज का दिन उतार चढ़ाव भरा रहेगा। कार्य क्षेत्र में चल रही समस्या के कारण आप परेशान रहेंगे। बिजनेस कर रहे लोगों को भी आज कोई खास आमदनी नहीं होगी। काम के सिलसिले में आप छोटी यात्रा के लिए जा सकते हैं। और अब हम बात करते हैं मकर राशि की, तो मकर राशि वालों के लिए आज का दिन सामान्य रहेगा और यदि आप किसी की कोई सलाह दे रहे हैं परिवार में तो उस पर आप अमल करिएगा। कार्य क्षेत्र में आपकी कला में निखार आएगा, जिससे लोग हैरान रहेंगे और किसी को धन उधार देने से आज आपको बचना है, नहीं तो वो धन आपको वापस नहीं मिलेगा। बात करते हैं कुंभ राशि वालों की, तो कुंभ राशि वालों के लिए आज का दिन धार्मिक आयोजन में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेने का रहेगा। माता पिता के साथ आज आप किसी धार्मिक स्थान पर जा सकते हैं और दाम्पत्य जीवन में सरसता बनी रहेगी और किसी सुख समृद्धि में आज आपको आज आपको सुख समृद्धि मिलेगी और कुछ खर्चे आपके लिए जो समस्या बन सकते हैं। हम बात करेंगे आज आपकी आखिरी राशि की, यानी मीन राशि की। तो मीन राशि वाले जातकों के लिए आज का दिन कुछ चिंताग्रस्त रहेगा। किसी पुराने निवेश से आपको मुनाफा न मिलने के कारण आप थोड़ा सा परेशान रहेंगे और किसी बाहरी व्यक्ति से आपको बहसबाजी हो सकती है, जिससे आपको अपनी वाणी में मधुरता बनाए रखनी है। आज आपका बैंक बैलेंस बढ़ने की पूरी कोशिश करेंगे, लेकिन स्वास्थ्य की अगर आपको कोई समस्या है तो उसे नजरअंदाज ना करें। हम बात करते हैं अब उनकी जिनका है आज जन्मदिन। सबसे पहले जिनका जन्मदिन है उनको हमारे चैनल की तरफ से और हमारी तरफ से हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएँ। आज है दिनांक 20 और 20 तारीख को जन्मे व्यक्तियों का मूलांक होता है दो। दो व्यक्ति, दो मूलांक वाले व्यक्ति जो होते हैं वो बहुत भावुक होते हैं, स्वभाव से शंकालु होते हैं और दूसरों के दुख दर्द से परेशान हो जाना आपकी कमजोरी है। आपका जो चंद्र ग्रह है, चंद्र ग्रह मन का कारक होता है और आपके मूलांक को चंद्र ग्रह संचालित करता है, तो चंद्र के समान आपके ग्रह स्वभाव में भी उतार चढ़ाव होता है। जल्दबाजी आपको त्यागना होगा, तब आप जीवन में बहुत सफल होंगे। मानसिक रूप से स्वस्थ होते हैं पर शारीरिक रूप से थोड़ा कमजोर होते हैं और चंद्र ग्रह स्त्री ग्रह माना गया, अतः आप कोमल स्वभाव के होते हैं और आप में अभिमान जरा सा भी नहीं होता है। आपके लिए शुभ दिनांक है दो ग्यारह बीस उनतीस, शुभ अंक है दो ग्यारह बीस उनतीस, छप्पन पैंसठ बानवे, शुभ वर्ष दो हजार सत्ताईस उनतीस और दो हजार छत्तीस। आपके इष्ट देव भगवान शिव और बटुक भैरव जी।
कैसा रहेगा ये वर्ष? तो लेखन से संबंधित मामले में आपको सावधानी रखनी होगी। बगैर देखे किसी भी कागज पर हस्ताक्षर ना करें। किसी नवीन कार्य योजनाओं की शुरुआत करने से पहले बड़ों की सलाह अवश्य लें। व्यापार व्यवसाय की स्थिति ठीक ठाक रहेगी। स्वास्थ्य की दृष्टि से संभल कर चलने का वक्त होगा। पारिवारिक विवाद में आपसी मेलजोल से सुलझाए, दखल अंदाजी ठीक नहीं होगी। ये था आज जिनका जन्मदिन था उनके विषय में कैसा रहेगा वर्ष और क्या है उनके लिए शुभ। आज है आशीष श्रीवास्तव और प्रिया श्रीवास्तव की वैवाहिक वर्षगांठ, तो उनको हमारे चैनल की तरफ से और हमारी तरफ से हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। आपका आने वाले सभी वर्ष सुखमय मंगलमय हो। जिनका जन्मदिन है या जिनकी है वैवाहिक वर्षगांठ, उन्हें आप अपनी शुभकामनाएं भेज सकते हैं हमारे चैनल पर। आप हमें कमेंट्स में लिख सकते हैं। आपकी शुभकामनाएं आपके शुभचिंतकों तक अवश्य पहुंचेगी। कल दोपहर एक बजे साहित्यकार आशीष त्रिवेदी जी से साक्षात्कार है, तो हमारे चैनल से जुड़े रहें और दिन भर देखते रहें news UP express news channel से। और हमें दीजिए इजाजत, कल मिलेंगे आपसे इसी समय। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.